सिर्फ पाँच सौ रुपया अगर हर महीने एसआईपी पे Invest किया जाए तो यही इन्वेस्टमेंट कुछ सालों बाद करोड़ों में रिटर्न दे सकता है। और यही एक रीज़न है जिस रीज़न की वजह से आज इंडिया में हज़ारों नहीं लाखों लोग एसआईपी को कर रहा है, एसआईपी को शुरू कर रहा है। लेकिन समस्या यहाँ पर यह आ रही है कि जो लोग शेयर मार्केट में अभी नए नए हैं वो लोग एसआईपी करना तो चाहता है, लेकिन उनको यही नहीं पता कि एसआईपी में आखिर शुरुआत कैसे किया जाता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बिल्कुल आसान भाषा में स्टेप बाय स्टेप गाइड करूंगा कि अगर आप शेयर मार्केट में नया हो तो आप कैसे एसआईपी में शुरुआत कर सकते हो। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग, काफ़ी ज़्यादा नॉलेजेबल होने वाला है। तो वीडियो को कर दो अभी से लाइक, चैनल को कर दो सब्सक्राइब। चलिए करते हैं वीडियो की शुरुआत। अगर आपको एसआईपी में शुरुआत करना है ना, तो तीन ऐसा एसआईपी से रिलेटेड सवाल है, ये तीनों सवालों का जवाब आपको जानना पड़ेगा। जब आप ये तीनों सवालों का जवाब आप जान जाओगे ना, उसके बाद एसआईपी को शुरुआत करना आपके लिए एक बच्चों का खेल हो जाएगा। पहले बताता हूँ कि वो तीनों सवाल क्या है, उसके बाद बताऊंगा वो तीनों सवालों का जवाब क्या है। सबसे पहला सवाल है कि आपको ये समझना पड़ेगा कि एसआईपी आखिर होती क्या है। एसआईपी का बेसिक आपको समझना पड़ेगा, सबसे पहला सवाल। दूसरा, आपको ये समझना होगा कि एसआईपी में जो आप पैसा को Invest करते हो वो पैसा जाता कहाँ है, आपको एसआईपी में रिटर्न मिलता कैसे है। ये तो कोई जुआ नहीं है ना कि आपने हज़ार लगाया कल आपको दो हज़ार मिलेगा। एसआईपी एक सिस्टमेटिक वे है जो वे से लोग पैसा को Invest करता है और उसको लॉन्ग टाइम में पैसा मिलता है। तो आपको पहला समझना पड़ेगा एसआईपी का बेसिक, उसके बाद समझना पड़ेगा कि आप पैसा एसआईपी में Invest करते हो वो पैसा जाता कहाँ है, एंड आखिरी में आपको ये समझना पड़ेगा कि एसआईपी को शुरू करने के लिए आपको आखिर क्या करना पड़ेगा। तो ये तीनों सवालों का जवाब मैं बारीकी से आप लोगों को समझा देता हूँ, उसके बाद एसआईपी को आप भी शुरू कर पाओगे। सबसे पहले समझते हैं कि एसआईपी का बेसिक आखिर क्या होता है, एसआईपी का मीनिंग आखिर क्या होता है। देखिए, एसआईपी का मतलब ये होता है कि आप एक सिस्टमेटिक तरीके से, एक सिस्टमेटिक वे से हर महीने ये जो एसआईपी इन्वेस्टमेंट होती है ना, ये मंथली होती है, हर महीने होती है। तो आप एक सिस्टमेटिक तरीके से हर महीने पैसा Invest करते हो कोई सा भी फंड में, इसको बोला जाता है एसआईपी। इसका फुल फॉर्म होता है सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान, यानी कि आप एक सिस्टमेटिक तरीके से पैसा Invest करते हो कोई सा भी फंड में। आप कैसा फंड, कौन सा फंड, इसके बारे में आगे बात करते हैं। पहले बेसिक को आप समझ लो कि आप एक सिस्टमेटिक तरीके से पैसा Invest करते हो कोई सा भी फंड में, ठीक है। अब कितना पैसा Invest करना पड़ेगा उसको समझो। देखो, एसआईपी आप मिनिमम पाँच सौ रुपया मंथली Invest कर सकते हो, मिनिमम, मैक्सिमम का कोई लिमिट नहीं है। मिनिमम पाँच सौ रुपया से आप एसआईपी में शुरुआत कर सकते हो और ये जो पैसा है वो आपको मंथली Invest करना पड़ेगा। इतना समझ गए एसआईपी का बेसिक। अब आपको ये समझना पड़ेगा कि एसआईपी में जो हर महीना पैसा इन्वेस्टमेंट किया जाता है वो पैसा आखिर जाता कहाँ है, पहला ये आपको समझना पड़ेगा। देन आपको फाइनली ये पता चल जाएगा कि अगर आपको एसआईपी को शुरू करना है तो आपको आखिर क्या करना पड़ेगा। तो पहले समझते हैं कि एसआईपी में जो पैसा इन्वेस्टमेंट किया जाता है वो पैसा आखिर कहाँ जाता है। देखिए, एसआईपी में जो पैसा इन्वेस्टमेंट किया जाता है वो एसआईपी सिर्फ एक नाम है, दरअसल वो पैसा जाता है म्यूचुअल फंड में।
आप अगर एसआईपी को शुरू करोगे तो आपका पैसा जाएगा एक म्यूचुअल फंड में। नाम इसलिए एसआईपी है क्योंकि आप म्यूचुअल फंड में ही सिस्टमेटिक तरीके से इन्वेस्टमेंट करते हो, इसलिए नाम रखा गया है एसआईपी, यानी कि सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान। लेकिन वो पैसा जाता कहाँ है? म्यूचुअल फंड में। इतना समझ गए। अब म्यूचुअल फंड आखिर क्या होता है, इसको एक एग्जांपल से समझो। मान लीजिए आपको शेयर मार्केट में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट है और आपके पास पैसा भी है, आपके पास पैसा भी है, आपको काफ़ी ज़्यादा शेयर मार्केट में इंटरेस्ट भी है, लेकिन आपको शेयर मार्केट में नॉलेज ही नहीं है। पैसा है, इंटरेस्ट है, लेकिन नॉलेज नहीं है। अब आपका एक फ्रेंड है जिसको शेयर मार्केट में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट है और नॉलेज भी है, लेकिन उसके पास पैसा नहीं है। एक तरफ आप हो जिसके पास पैसा है, इंटरेस्ट है, लेकिन नॉलेज नहीं है। एक तरफ आपका फ्रेंड है जिसके पास नॉलेज है लेकिन पैसा नहीं है। तो आप अपने फ्रेंड के पास जाते हो, पैसा देते हो और बोलते हो कि ले भाई, तेरे को तो काफ़ी ज़्यादा नॉलेज है शेयर मार्केट का, मेरे को तो नहीं है, ये ले मेरा पैसा, तू मेरा पैसा को Invest कर, प्रॉफिट कमा और वहाँ से कुछ परसेंट तू कमीशन रख लेना, बाकी मुझे लौटा देना। सेम यही कहानी म्यूचुअल फंड का है। म्यूचुअल फंड का मतलब ये होता है कि कुछ पढ़े लिखे लोग, कुछ एडुकेटेड लोग, वो लोग मिलकर एक टीम बनाती है, एक कंपनी बनाती है या फिर एक फंड बनाती है। इसी को बोला जाता है म्यूचुअल फंड। अब बेसिकली क्या होता है कि वो जो फंड है, वो जो एडुकेटेड लोगों का, जो एक्सपर्ट लोगों का वो फंड है, अब वो फंड में पब्लिक पैसा को Invest करती है, आम पब्लिक जो है वो पैसा को Invest करती है। इस तरीके का शेयर मार्केट में काफ़ी सारा फंड है, काफ़ी लोग एक्सपर्ट एक्सपर्ट मिलकर अपना अपना अलग अलग एक फंड बनाती है, ठीक है, काफ़ी सारा फंड है। अब बेसिकली क्या होता है कि शेयर मार्केट में वो फंड में पब्लिक पैसा को Invest करती है, फंड में पैसा आ गया, पब्लिक का पैसा आ गया। अब वो फंड का जो मैनेजर रहता है, जो फंड का जो एक्सपर्ट एक्सपर्ट लोग रहता है, वो लोग क्या करता है कि वो पब्लिक का जो पैसा है वो लोग शेयर मार्केट में Invest करता है। शेयर मार्केट में अलग-अलग जो कंपनियां, जो अच्छी-अच्छी कंपनियां रहता है, उनके शेयर को खरीद कर पैसा को, पब्लिक का जो पैसा है वो इन्वेस्टमेंट करता है। इतना समझ गए। अब जो फंड है वो जो अच्छे अच्छे कंपनी के शेयर को खरीद कर पैसा Invest कर दिया, अब जैसे जैसे वो कंपनी के शेयर का प्राइस ऊपर जाएगा, कंपनी का जो शेयर का प्राइस है वो ऊपर जाएगा, वैसे वैसे भी फंड भी ग्रो करेगा और वैसे वैसे ये फंड का जो पैसा है, पब्लिक का जो लगाया हुआ पैसा है, वो भी ग्रो करेगा। तो जिसको लगता है कि शेयर मार्केट जुआ है, म्यूचुअल फंड, एसआईपी ये सारा जुआ है, तो उनको बेसिकली ये वाला वीडियो सेंड कर देना ताकि उनको भी पता चले कि शेयर मार्केट कैसे काम करता है, एसआईपी कैसे काम करता है। ये कोई जुआ नहीं है, टोटली बिजनेस है। जैसे जैसे कंपनी का बिजनेस ग्रो करेगा तो कंपनी भी ग्रो करेगी और वैसे वैसे फंड भी, म्यूचुअल फंड भी ग्रो करेगा। तो सिंपल यही फंडा है एसआईपी का। तो यहाँ तक आप समझ गए ना कि एसआईपी कैसे काम करता है, कैसे आप थोड़ा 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 हर महीने पैसे को Invest करोगे और लॉन्ग टाइम में आपको कैसे रिटर्न मिलेगा। सारा डाउट आपका क्लियर हो गया। अब आपको ये पता चल जाएगा कि अगर आपको एसआईपी को शुरू करना है तो आपको आखिर क्या करना पड़ेगा। अब देखिए, जिस तरह अगर आपको एटीएम से पैसा विड्रॉ करना है तो उसके लिए आपके पास एक बैंक अकाउंट होना ज़रूरी है।
सेम उसी तरह अगर आपको शेयर मार्केट में पैसा इन्वेस्टमेंट करना है या फिर एसआईपी करना है तो उसके लिए भी आपके पास एक ट्रेडिंग प्लस डीमेट अकाउंट होना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपके पास ट्रेडिंग और डीमेट अकाउंट है तो आप भी एसआईपी को शुरू कर सकते हो। अगर आपके पास नहीं है डीमेट अकाउंट तो मैंने लिंक नीचे नीचे दे दिया है, वहाँ से जाके आप डाउनलोड करके कहीं भी अपना डीमेट अकाउंट को खुलवा सकते हो, चाहे Groww, Upstox, Angel One, Zerodha. पहले जाओ डाउनलोड कर लो, उसके बाद वहाँ पे आप अपना अकाउंट को खोल लेना। अकाउंट खोलने के लिए ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए, आपके पास एक बैंक अकाउंट होना ज़रूरी है, पैन कार्ड चाहिए, आधार कार्ड चाहिए। तो ये तीनों डॉक्यूमेंट्स है, तो आप नीचे जाओ डाउनलोड कर लो और वहाँ पे अपना डीमेट अकाउंट को बनवा लो। जब आप अपना डीमेट अकाउंट को बनवा लोगे उसके बाद आपका पहला काम है कि आपको फंड को सिलेक्शन करना पड़ेगा कि आप कौन से फंड में एसआईपी शुरू करना चाहते हो। मैंने बोला था ना कि शेयर मार्केट में काफ़ी सारा फंड है, तो आपको वो सिलेक्शन करना पड़ेगा कि आप कौन से फंड में एसआईपी शुरू करना चाहते हो। लार्ज कैप फंड है, मिड कैप फंड है, स्मॉल कैप फंड है, ठीक है ना। तो पहले तो आपको फंड को सिलेक्शन करना है कि किस फंड में आप एसआईपी करना चाहते हो। फंड को जब आप सिलेक्शन कर लोगे तो उस फंड में आप एसआईपी शुरू कर देना। अब यहाँ पे सवाल आता है कि अगर आप शेयर मार्केट में नया हो और आपको फंड को सिलेक्शन करना ही नहीं आता कि एसआईपी के लिए आखिर बेस्ट फंड क्या है, अगर आपको ये जानना है तो ये ऊपर वाली वीडियो देख लेना, और अगर आप अपने मोबाइल से एसआईपी को शुरू करना चाहते हो तो ये नीचे वाली वीडियो देख लेना है।